नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आज की इस नई क्लास में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं बीए के हिंदी के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और आंसर के बारे में। टॉप लेवल के क्वेश्चन और आंसर होने वाले हैं, तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक आप देखेंगे तो गारंटी के साथ कह सकता हूं आपको एग्जाम में काफ़ी मदद मिलेगी इन सभी क्वेश्चनों से जो आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ। वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखेंगे तभी सारी जानकारी और तभी सारे क्वेश्चन और आंसर आपको पूरी तरह समझ में आएंगे। आज की इस वीडियो में जो क्वेश्चन और आंसर होने वाले वो नई शिक्षा नीति पे आधारित तो है ही, साथ में सेमेस्टर प्रणाली पर भी आधारित क्वेश्चन है। आप सभी को मालूम है कि नई शिक्षा नीति के अकॉर्डिंग इस बार जो एग्जाम का पैटर्न होने वाला है वो होने वाला है सब्जेक्टिव एग्जाम। हालांकि कुछ यूनिवर्सिटियों में ऑब्जेक्टिव भी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, यानी कि क्वेश्चन का बेस ऐसे हो रहा है। अ, मैंने कई यूनिवर्सिटियों में देखा है कि 40 क्वेश्चन पूछे गए थे, 40 के 40 ऑब्जेक्टिव यानी कि मल्टीपल ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन थे। और कई यूनिवर्सिटियों में मैंने देखा एग्जाम हुए वहाँ पर कुछ क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव थे यानी कि बहुविकल्पीय, और कुछ अति लघुत्तरीय और कुछ लघुत्तरीय, ठीक है, कुछ दीर्घ उत्तरीय। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सारे बहुविकल्पीय प्रश्न, क्योंकि हो सकता है कि फिर से, ए, ये रूल्स आ जाए कि यूनिवर्सिटियों में जो परीक्षाएं होने वाली हैं वो सभी जो फर्स्ट ईयर के जो हैं फर्स्ट सेमेस्टर के छात्र उनमें, ए, जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जाएँ, तब भी अगर नहीं भी पूछे जाएंगे तो कुछ क्वेश्चन आपके बहुविकल्पीय पूछे जाएंगे, ये कंफर्म है, ठीक है। तो वही सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है जो कि मैं आपको बताने वाला हूँ। पहला क्वेश्चन आज के इस वीडियो में मैंने रखा है, भारतेंदु हरिश्चंद्र का जन्म कब हुआ था? तो आप लोगों को ऑप्शन मिल जाएंगे, इसमें से जो राइट है उसे आप लोगों को बताना है कमेंट सेक्शन में। नहीं मालूम है तो मैं उसका आंसर बताऊंगा, और जिस आंसर मैं बताऊंगा उसे आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा या स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, जिससे आपको बाद में भी पढ़ने में आसानी रहे, क्योंकि आज वीडियो बना रहा हूँ, हो सकता है कि दूसरे दिन आप भूल जाएँ, इसलिए आप स्क्रीनशॉट जरूर ले लीजिएगा, ठीक है। तो भारतेंदु हरिश्चंद्र का जन्म कब हुआ था, ऑप्शन आपको मिल ही जा रहे हैं उन्नीस सौ, ठीक है, उन्नीस सितंबर अठारह सौ उनचास ईस्वी को, पाँच अगस्त अठारह सौ इक्यावन ईस्वी को, नौ सितंबर अठारह सौ पचास ईस्वी को, चौदह सितंबर अठारह सौ बावन ईस्वी को। तो इन ऑप्शनों में से जो राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का वो हो जाएगा नौ सितंबर अठारह सौ पचास, यानी कि सी नंबर पे हम क्लिक करेंगे। हरि भारतेंदु हरिश्चंद्र का जन्म इस सन में हुआ था, इस डेट यानी कि इस डेट को और इस सन में, तो ध्यान रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिखा है कि भारतेंदु हरिश्चंद्र का या फिर क्वेश्चन हो सकता है भारतेंदु का जन्म हुआ था, कहाँ पर हुआ था? ऑप्शन आपको मिल जाएंगे काशी में, प्रयाग में, मथुरा में, अयोध्या में। तो भारतेंदु जी का जो जन्म हुआ था वो हुआ था काशी में, इसलिए हम इस क्वेश्चन का जो आंसर सेलेक्ट करेंगे वो करेंगे ए नंबर, काशी में भारतेंदु हरिश्चंद्र जी का जन्म हुआ था। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतेंदु हरिश्चंद्र के पिता का नाम था, यानी क्वेश्चन का मतलब है कि भारतेंदु हरिश्चंद्र जी के जो थे, भारतेंदु हरिश्चंद्र थे, उनके पिताजी का क्या नाम था? तो ऑप्शन आपको मिल ही गए हैं, गोपाल दास गिरधर दास, गोपाल देव गिरधर दास, गोपाल स्वरूप गिरधर दास, गोपाल चंद गिरधर दास। तो सिमिलैरिटी आपको देखने को मिलेगी, यानी कि सिमिलर नाम है, कंफ्यूजन जरा सा भी न मत रखिएगा मन में, समझ लीजिएगा कि इनके पिता का क्या नाम है, तभी आप लोग उसका आंसर कीजिएगा जब आपका एग्जाम होगा तब। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा गोपाल चंद गिरधर दास, यानी क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर, ध्यान दीजिएगा, गोपाल चंद गिरधर दास। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। लिखा है कि भारतेंदु हरिश्चंद्र की माँ का नाम था, यानी कि क्वेश्चन का मतलब यह है कि भारतेंदु हरिश्चंद्र जी की माता का क्या नाम था। क्वेश्चन आपको घुमा फिरा के हो सकता है, कई टाइप में पूछा जा सकता है, लेकिन जो उसका मतलब होगा वो होगा एक ही, ठीक है, कि इस क्वेश्चन जैसे पूछा गया कि भारतेंदु हरिश्चंद्र जी की माता का नाम क्या था या फिर उनकी माँ का नाम था रामरति, पार्वती, मालती, शिवपति। तो इन ऑप्शनों में से जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा पार्वती देवी, ध्यान रखिएगा बी नंबर। भारतेंदु जी की हरिश्चंद्र जी की जो माता थी उनका नाम था पार्वती देवी, याद रखिएगा, ठीक है। बढ़ेंगे हम अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है कि भारतेंदु हरिश्चंद्र का जन्म काशी के किस, ठीक है, भारतेंदु हरिश्चंद्र जी का जन्म है, ठीक है, जन्म काशी के किस, ध्यान दीजिएगा, किस धनाढ्य परिवार में हुआ था। तो ऑप्शन आपको मिल गए हैं सेठ अमीर अमीचंद, सेठ रामचंद्र, सेठ विष्णुचंद और नेक्स्ट है सेठ दुलीचंद। तो इन ऑप्शनों में से जो राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि पाँच नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, वो आप लोग को जिन छात्रों को मालूम है वो कमेंट सेक्शन में बेशक बताएंगे। फिलहाल इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सेठ अमीचंद, यानी कि ए नंबर, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लिखा है कि भारतेंदु हरिश्चंद्र का देहावसान या फिर उनकी मृत्यु या फिर आप कह सकते हैं उनका देहांत कब हुआ था या किस सन में हुआ था। तो आपको ऑप्शन मिल जाएंगे भारतेंदु हरिश्चंद्र की जो देहांत है या फिर उनकी निधन है उसके सन मिल जाएंगे और डेट भी मिल जाएगी, छः जनवरी अट्ठारह सौ तिरासी या फिर छः जनवरी अट्ठारह सौ पचासी या फिर छः मार्च अट्ठारह सौ चौरासी या छः मार्च अट्ठारह सौ पचासी। तो छः नंबर जो क्वेश्चन उसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा छः जनवरी अट्ठारह सौ पचासी ईस्वी में इनका देहावसान हुआ था, यानी भारतेंदु हरिश्चंद्र जी का। तो याद रखिएगा, कुछ टाइप हो सकते हैं, वर्ड टाइप करने मिस हो जाएंगे, उसके लिए सॉरी, आप लोग ध्यान समझ जाइएगा कि भारतेंदु हरिश्चंद्र जी के बारे में ही बात कर रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतेंदु हरिश्चंद्र द्वारा संपादित प्रकाशित पत्रिका नहीं है, यानी कि इनमें से जो हरिश्चंद्र जी की संपादित प्रकाशित पत्रिका नहीं है उसका क्या नाम है। नंबर एक है कवि वचन सुधा, हरिश्चंद्र पत्रिका, बाला बोधनी और नेक्स्ट है उदंत मार्तेंड। तो सात नंबर जो क्वेश्चन है उसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा उदंत मार्तेंड। इनकी जो है वो संपादित प्रकाशित पत्रिका यही नहीं और बाकी सब हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा। डी नंबर नहीं, यानी उदंत मार्तेंड ये आ जाए तो आप ध्यान रखिएगा भारतेंदु जी की ये कृति या फिर पत्रिका नहीं है, ठीक है। और सारी हैं इनमें से जो है कवि कवि वचन सुधा, हरिश्चंद्र पत्रिका, बाल बोधिनी, बाला बोधिनी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन इसी में है, लिखा है कि भगवत भक्ति तोषणी पत्रिका के संपादक थे भारतेंदु हरिश्चंद्र, बालकृष्ण भट्ट, प्रताप नारायण मिश्र, नाथूराम शंकर। तो ध्यान दीजिएगा, ठीक है, भगवत भक्त तोषणी पत्रिका के जो संपादक थे वो भारतेंदु हरिश्चंद्र ही थे, इसलिए राइट आंसर हम ए सेलेक्ट करेंगे, ध्यान रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है।
चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, लिखा है कि निम्नलिखित साहित्यकारों में से या किसने लिखा कि अठारह में हिंदी नई चाल में ढली। ध्यान दीजिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट और टॉप टॉप लेवल का क्वेश्चन है। ऑप्शन मिल जाएंगे, भारतेंदु हरिश्चंद्र ने कहा, प्रताप नारायण मिश्र ने कहा, रामचंद्र शुक्ल जी ने कहा, आचार्य महाप्रसाद द्विवेदी जी ने कहा है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा, यानी नौ नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा भारतेंदु हरिश्चंद्र जी ने ये बात कही। उन्होंने कहा साहित्यकारों में साहित्यकारों में इन्होंने ही कहा था हिंदी नई चाल में ढल गई है, ठीक, या फिर ढली, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। टेन नंबर लिखा है कि भारतेंदु हरिश्चंद्र ने इनमें से किस नाम से गजलें लिखी? जफा, रसा, जकी, अदम। तो भारतेंदु हरिश्चंद्र ने इनमें से जो गजलें लिखी हैं, ठीक है, वो लिखी हैं किसमें? रसा में। इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर, ध्यान दीजिएगा, दस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर रसा हो जाएगा, ठीक है। भारतेंदु हरिश्चंद्र जी ने रसा नाम की गजलें लिखी हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। लिखा है कि निजी भाषा उन्नति, ठीक है, निजी भाषा उन्नत हवे सब उन्नति को मूल, इस पंक्ति के रचनाकार कौन है? ऑप्शन आपको मिल ही जा रहे हैं। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी नंबर, भारतेंदु हरिश्चंद्र जी, ठीक है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा भारतेंदु हरिश्चंद्र, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। बढ़ेंगे हम अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि हा हा भारत दुर्दशा न देखी जाए, इस पंक्ति के रचयिता हैं। तो आपका ऑप्शन मिल जाएंगे महाप्राण निराला, सुश्री महादेवी वर्मा, बालकृष्ण शर्मा नवीन, डी नंबर भारतेंदु हरिश्चंद्र। तो इस पंक्ति की जो रचनाकार हैं या फिर रचयिता हैं वो श्री भारतेंदु हरिश्चंद्र जी हैं, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हम सेलेक्ट करेंगे डी नंबर, याद रखिएगा, टॉप लेवल का क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि इनमें से भारतेंदु हरिश्चंद्र की नाट्यकृति नहीं है, यानी कि बताया जा रहा है क्वेश्चन कि इनमें से कौन सी भारतेंदु हरिश्चंद्र जी की नाट्यकृति नहीं है। तो ऑप्शन मिल जाएंगे भारत दुर्दशा, अंधेर नगरी, नील देवी, नहुस। तो क्वेश्चन नंबर तेरह का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा, नहुस। ध्यान दीजिएगा नहुस, ओके, क्लिक करिएगा नहुस पे, ध्यान दीजिएगा, ठीक है, क्योंकि जो भा, भारतेंदु हरिश्चंद्र जी की जो रचना है फिर नाटक कह सकते हैं, भारत दुर्दशा भी है, अंधेर नगरी भी है, नील देवी भी है, नहुस नहीं है, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा, यही नहीं है और बाकी सब इनकी नाटक हैं या फिर कृतियां हैं, ठीक है, ये नहीं है। तो राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा नहुस, यहाँ पर नहीं है, ठीक है, इसलिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। लिखा है कि इनमें से भारतेंदु हरिश्चंद्र लिखित नाटक नहीं है, तो इनमें से कौन सा भारतेंदु हरिश्चंद्र द्वारा रचित नाटक नहीं है? नंबर एक है सत्य हरिश्चंद्र, दो नंबर है द्रौपदी, तीन नंबर है विशेष विषय मौधि मौ, ठीक है, विशेष विषय मौषधि, नेक्स्ट है प्रेम योगिनी।
ठीक है, तो इनमें से जो भारतेंदु हरिश्चंद्र द्वारा लिखित नाटक नहीं है उसका जो नाम है, यानी कि चौदह नंबर क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा द्रौपदी। ठीक है, ध्यान दीजिएगा, इसमें द्रौपदी में लिखने में थोड़ा टाइप करने में मिस हो गया, तो दो द्रौपदी है वो ऐसे लिखा जाता है। ठीक है, सॉरी, इसके ऊपर एक मात्रा और रहेगी, बस आप समझ लीजिएगा। ठीक है, तो और बाकी जो इनकी कृतियां हैं या फिर इनकी जो रचना है इनके द्वारा लिखी थी हैं। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि भारतेंदु हरिश्चंद्र जीवनी, ठीक है, भारतेंदु हरिश्चंद्र जीवनी के इनमें से लेखक हैं, यानी कि जो भारतेंदु जी की जो जीवनी है वो उनके जो लेखक है कौन है। ऑप्शन आपको मिल जा रहे हैं बालकृष्ण भट्ट दो नंबर है, यानी कि बी नंबर राधा कृष्ण दास, और तीन यानी सी नंबर है बद्रीनारायण चौधरी, और चार नंबर जो ऑप्शन मिल जाएगा बाल मुकुंद। ठीक है, तो इन जो ऑप्शनों में से जो दिए गए हैं इनमें से जो राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि पंद्रह नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा राधा कृष्ण दास। हम सिलेक्ट करेंगे बी नंबर पे भारतेंदु हरिश्चंद्र जी की जो जीवनी है उनमें से जो लेखक है भारतेंदु हरिश्चंद्र की जीवनी के वो है राधा कृष्ण दास, इसलिए राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैंने पूरे के पूरे 15 क्वेश्चन जो कि टॉप लेवल के हैं भारतेंदु हरिश्चंद्र जी के, जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही हेल्पफुल। अगर आप ये पंद्रह क्वेश्चन और आंसर समझ के जाएंगे तो दो चार क्वेश्चन आपको फंसेंगे एग्जाम में। ठीक है, और भी कोशिश करूंगा इनसे संबंधित क्वेश्चन प्रोवाइड करने का। आपको कौन से सब्जेक्ट का किस प्रकार के क्वेश्चन चाहिए कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं, हम आपको और भी क्वेश्चन प्रोवाइड करेंगे। ठीक है, Telegram चैनल का लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में ज्वाइन हो सकते हैं। हम आपको मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्लास के लिए, तब तक के लिए जय हिंद।